आप देख रहे हैं दखल न्यूज ग्रैमंत्री अविश्राह का बयान जिसे विरोध करना है कर ले सिये वापस नहीं होगा मदर्प्रदेश में पहली बार तोप का सफल परिक्षन जवबपूर में चली सारंग तोप दिवास में जिला योजना समीती की बैठक में हंगामा मंत्री पठवारी और सांसत बहेंद्र जिंग सुरंकी में हुआ विवार कमलनाथ के मंत्री पीदी शर्मा का गुस्ता साथ में आस्मान पर अपने ही लेता की जम कर पेट से दिगी और केंद्रे मंत्री प्रलाद पठेने की खायलों से मुलाकाद राजकर करेक्टर के विवार से नाराज नजर आए नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दखनी उस खबरे विस्तार से लखनओ में ग्रह मंत्री अमिश्या ने कहा कि जिसे विरोध करना है कर ले सिये वापस नहीं होगा अमिश्या देश भर में सिये पर जन जागरन अभियान की कमान समहाल रहे हैं शाहा ने कहा राहूल बाबा, अखलेश, ममता जी, बेहन जी सारजनिक चर्चा के लिए तयार हो किसी की भी नागरिक्ता चली जाए ये बता दीजे ये कानून सिर्फ नाइरिक्ता देने के लिए है शेंद्रिय ग्रह मलत्री हमेश शाह ने लखनव में नागरिक्ता संशुधन कानून के समर्थन में रैली की उन्होंने कहा मैं देश को बताना चाहता हूँ कि सीये के खिलाफ दुश्प्रचार किया जा रहा है उन्होंने कहा सीये के खिलाफ राहुल बाबा, ममता, अखिलेश, मायवती समेच सारी ब्रिगेट काउ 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 कर रही है मैं लखनव की भूमी से डंके की चोट पर कहने आया हूँ कि जिसे विरोध करना है करे सीये वापस नहीं हुगा सीये के समर्थन में शहा किया चटी रेली है इससे पहले व्यामदाबाद, जोदपुर, नई दिल्ली, जवलपुर, वैशाली में जन्सभाएं कर चुके है नागरिक का संधोगन कानून लेकर आए, CAA लेकर आए और CAA के खिलाब, एराहुल पापाएं कंपनी, मम्ताथ, अखिलेजी, बहें मायवती, कॉमिने, सारी की सारी प्रिगे इस देश के मुजमानों की इस देश के माइनोरिटी की नागरिक्ता चली जाए हूँ CAB को लोग सबा में मैंने प्राइट किया है मैं पाइलोट किया है मैं आज आप सब के सामने कहने आया हूँ मंता दिभी राउर अबा धिलेजी जिसमें भी हिल्मत है चर्चा करने के लिए सारवजनिक मंजरूलों हमारा स्वतंत्र देव आपके सामने चर्चा करने के लिए तयार हूँ चाह ने कहा राहुल बाबा, अखलेश, मंता जी, बहन जी सारवजनिक चर्चा के लिए तयार हूँ अलपो संख्यक छोड़ दीजिए किसी की भी नागरिक्ता चली जाए यह बता दिजए देश में कॉंग्रेंस, सपा, बसपा, और तृणमूल, धरने और दंगे करवा रहे हैं SIA में किसी की भी नागरिक्ता चिंने का नहीं बल्कि नागरिक्ता देने का प्रावधान है पाकिस्तान, बंगलादेश और अफगानिस्तान में करोनों लोग रह रहे हैं वहाँ अब अत्याचाग हो रहा है मैंने उनके दर्द को सुना है सामोहित बलाकार किया जाता है जब रनने कहा धर्म परिवर्तन कराया जाता है हजारों मंदेर गुर्दवारे तोड़े जाते हैं अफगानिस्तान में भगवान बुद्ध के पुतले को गोले दाक कर जीन शीन करने का पाक हुआ है मदपरदेश में पहली बार तोप का सफल परिक्षन किया गया खमरिया फाइरिंग रेंच में अब जब सारंग तोप की टेस्टिंग होई तो सारा इलाका धमाके के वाज से गुज़ उठा मदपरदेश के जवलपुर में बंगलवार को पहली बार तोप का परिक्षन हुआ खमरिया की firing range में सारंग gun का परिक्षन किया सारंग gun की 36 km से ज्यादा है परिक्षन में 4 fire किये गए जुसमें 15 degree फिर 0 degree फिर 15 degree पर fire हुए अब यह gun सेना को सौपी जाएगी सेना के अधिकारियों ने बताया कि long proof range LPR खमरिया में अपग्रेट सारंग तोप का पहला परिक्षन किया गया है LPR कमांडे निश्चित राउत के नेतरत्व में BFJ और GCF में बनी सारंग तोप का परिक्षन किया तोप की मारक छमता 27 km से बढ़कर 49 km की गई है दो गन लगातार फायर की जाएंगी दो शारंग गन पहली गन जो फायर हो रही है वो GCF की है उसका नाम नंबर दिया जाएगा आपको दूसरी गन जो है वेहिकल फैक्टरी जबलपुर्दे इंटिग्रेट की हुई है उसका भी नाम नंबर दिया जाएगा दोनों गन चार-चार राउंड फायर करेंगी, अलग-अलग एंगल्स पे फायर करेंगी, उसके बारे में आपको तक्नीकी ब्रीफिंग भी जाएगी, दोनों गन के बीच में करीब 20-25 मिनिट का वक्षा लगेगा, क्योंकि एक गन हटेगी, दूसरी गन लगेगी, आप प्रलाद पटेल राजगर में पुलिस एवं प्रशाशन द्वारा की गई कारवाई में घायल हुए पीडितों से मिलने पहुचे हैं, प्रलाद पटेल ने महिला अधिकारियों की कारवाई पर सवाल उठाया है, कहा है कि तकनीक के इस युग में साफ नजर आ रहा है कि गल राजगर में भाजपा कारे करताओं द्वारास सिये, समर्था में रैली निकालने पर प्रशाशन द्वारा की गई मारपीड में घायल हुए भाजपा कारे करता करोडिया और दीपक मल से मिलने केंद्रे मंत्री प्रहलाद पटेल अस्पताल पहुचे जहां उन्होंने प्र प्रदेश ने देखा क्या हुआ था और किसकी गलती थी प्रदाद पटेल ने कहा कि अगर मुख्य मंत्री कमलनाथ इन अधिकारियों पर कारवाई नहीं करते हैं तो मद्ध प्रदेश को बड़ा नुकसान होगा पार्टी नहीं है MP में BJP मजबूत है और कमलना सरकार को करारा जवाब देगी दिग्विजय के बयान पर उन्होंने कहा दिग्विजय सिंग कुछ भी कहते हैं उन्हें इसका जवाब मिलेगा उनको भी अतीत को पलट कर देखना पड़ेगा ये खबर मद्ध प्रदेश के जनसंपर्क और विधी मंत्री PC शर्मा के लिए है मंत्री PC शर्मा कॉंग्रेस में सहज सामान ने माने जाने वाले नेता थे लेकिन अब PC शर्मा के सिर्थ सत्ता गनशा चड़के बोल रहा हैं उन्हें सच बोलने वाले अपने लोग भी पराय लग रहे हैं किसान खेत मजदूर कॉंग्रेस के प्रदेश महा सचिव शैलेंद्र वर्मा मंत्री PC शर्मा को अपनी समस्या बताने पहुचे थे लेकिन PC शर्मा ने अपना आपाखो कर उनकी ऐसी बेज़दी की कि पूछिये मत मंत्री PC शर्मा जी पता नहीं सत्ता आज है कल हो ना हो लेकिन आपका ये बढ़ता बताता है कि अगर आप ऐसे ही चले तो फिर ना पद रहेगा और ना सरकार वैसे भी लोगों ने आपको सेवा करने के लिए चुना है हर्दा में जिला योजना समीती की बैटक में शामिल होने के लिए पहुंचे जिले के प्रभारी मंत्री PC शर्मा अपना आपा खो बैठे उन्होंने अपनी पार्टी के एक परिशान पदादिकारी को अपनी समस्या रखने पर डाट कर बगा दिया मंत्री शर्मा ने कौंगरिस निता को जेल में बंद करने तक कि धमकी दे दी इसके बाद सत्ता की गर्मी से बौराए मंत्री PC शर्मा ने कौंगरिस निता को कलेक्टेट पर सर से बाहर करवा दिया दरसल हर्दा के प्रभारी मंत्री PC शर्मा कलेक्टेक्ट पहुंचे थे वे लोगों की समस्याओं के आवेदन ले रहे थे इस जोरान किसान खेत मैज़ूर कॉंगरिस के परदेश सचिव शेलन वर्मा अपनी समस्या बता रहे थे कि उन्हों ने यह कहा कि आप जिनको मिठाईयां खिला रहे हैं वो मेरे साथ कुंडाई कर रहे हैं बस पिर क्या था सत्ता का नशा मंत्री PC शर्मा के सर पर चड़ गया और PC शर्मा का असली रूप सब के सामने आ गया पहले दिखाते हैं आपको PC शर्मा का वो वीडियो जिसमें कॉंग्रेस निता की भरपूर बेज़्जती करते PC शर्मा नजरा रहे हैं अब कर सबाएं झाएं इसार मिलगेंं सब्सक्राइब करें दिर जाक्राइब u बलते अगरे, ताहिज है थी और फृवस्ट ओझाहने, ताहिए वची तो नियाकूएदि वाल भूस्टावरो अजिए, भीस देखले, या भीसे वहता है, भीसे थाए सर्दीर हुआए, प्रॉड झाल फृवस्टावरो, ली बना, अभीसे वहता है, अजय देखले, या इस अंगामे के दौरान कॉंग्रेस नीता वर्मा ने पीसी शर्मा मुर्दाबाद के नारे भी लगाए साथ ही उन्होंने इस्थानी कॉंग्रेस नीताओं पर चापलूसी करने का आरोप भी लगाया पीसी शर्मा के बरताव से कॉंग्रेस नीता की हालत खराब थी उनको डर था कि पीसी शर्मा उनको बिना कसूर के जेल ना भीज़वा दे इस अंगामे के बाद किसान कॉंग्रेस के परदेश सचीफ शैलेंड वर्मा इसकदर भाईबीत नजर आए के बाद में उन्होंने मंत्री पीसी शर्मा से माफी तक मांगी जबकि वीडियो बताता है कि इस घटना करम में गलत बरताओ मंत्री जी कर रहे हैं इसके बाद कॉंग्रेस नीता शैलेंड वर्मा ने सोशल मीडिया पर लिखा कि मेरे साथ हो राए अन्याए मेरी सरकार पीसी शर्मा जी आपके इस बरताओ को आपकी पार्टी की निता तो सेहन कर लेंगे लेकिन जनता सेहन नहीं करेगी बाकी आपकी मर जी देवास में जिला योजना समीती की बैठक के दोरान मंत्री जीतू पटवारी और भाजपा सांसर्द महेंदर सिंग सोलंकी के बीच जमकर विवाद हुआ आतिकमा हटाने और गंगा इंडिस्ट्री की जाच के मसले पर ये सारा विवाद हुआ बैठक की अदेक्षिता कर रहे मंत्री पटवारी ने भाजपा सांसर्द से कहा कि अपना सामान्य ज्यान दुरुस्त करके आओ मैं आपको उठा के यहां से बाहर कर सकता हूँ हिला योजना समीती की बैठक में जमकर हंगावा हुआ मंत्री जीतु पटवारी और बीजेपी सांसर्द महेंद्र सिंग सोलंकी के बीच जमकर बहस बाजी हुई दोनों ने ताए एक दूसरे पर आँखे तरेरते हुए नजार आए इन दोनों में पहले बैठने की बात को लेकर फिर अपिकमर और गंगा इंडस्टी की जाँच की बात को लेकर बहस हुई ऐसे में देवास शेहर कॉंग्रिस अध्यक्ष मनोज राजानी से भी सांसर्द महेंद्र सिंग सोलंकी की बहस हुई बैठक में जीतुपटवारी ने कहा सांसर्द जन प्रतेनिधी है उसने व्यक्तिगत रूप से मेरा अपमान किया है इसका सबक सही समय पर इन्हें दिखाना है ये सुनकर बीजेपी सांसर्द ने कहा देवास शाजापूर लोकसभा के 18 लाख मद दाताओं का अपमान कर रहे हैं मेरे पास शिकायत आ रही थी मुझे इस बात की जानकारी नहीं है कि गंगा इंडस्ट्री किसकी है लेकिन लगातार उसकी शिकायत आ रही थी कि गंगा इंडस्ट्री ने वहाँ पर अतिक्रमन किया हुआ है तो ऐसी स्थिति में मैंने बताया कि गंगा इंडस्ट्री की जहाच करवाई जाए और अतिकर्मन पहटा आए जाए इसी बात को लेकर वहाँ पे जो दलाल सजन सिंग वर्मा जो कमनला सरकार की दलाली करता है उसका कोई अनाधिकरत प्रतिनिती वहाँ पर बेठा हुआ था वो इस बात को लेकर भड़क गये उन्होंने मेरा अपमान किया और साथ ही देवास शाजापूर के उन 17 लाग मद्दाताओं का अपमान किया जिनोंने मुझे चुना और वहाँ पर मेरी आवाज को दबाने का प्रयास किया गया जो कॉंग्रेस के लोग जिस प्रकार का अनाचार अत्याचार यहां की जनता और कारिकरता के उपर कर रहे हैं उस आवाज को उठाने नहीं दिया गया उस आवाज को दबाने की कोशिश क बैठक में बहस के दौरान मंत्री पठवारी ने सांसत से कहा कि नियमों के तहत में आपको उठा कर इस बैठक से बाहर कर सकता है। अदो कर सकता है। हाला कि अधिकारियों के समझाइश के बाद दोनों शांत हुए और बैठक शुरू की गई लेकिन बैठक खत्म होने के बाद एक बार फिर पटवारी और सोलंकी में विवाद बढ़ गया सूचना मिलने पर कॉंग्रिस कारी करता भी कलेक्टर कारेयले पहुचे और प्रधार मंतरी के खिलाफ नारे बाजीर करने लगे इससे पहले भी जियोस की बैठक में पटवारी और सोलंकी के बीच भिवाद हो चुका है बैठर के बाद पटवारी ने कहा सांसच जी जिस तरहा की भाशा का उपयोग कर रहे थे बार-बार हात और उंगली दिखा कर बात कर रहे थे मैंने उनसे कहा कि इस पद की गरिमा होती है आप जज की भुमिका में यहां आए है मैंने यह कहा कि विधायक जी जिस तरीके से तू तू तेरा तू करेगा बार-बार सांसच जी बार-बार इस तरीके से भाशा बोल रहे थे हाथ और उंगली दिखा रहे थे हैं वीडियो में आप लिगों के आगया होगा तो मैंने कहा कि ये किस पत की गरीमा होती है तो फिर उन्होंने जो वक्तव दिये उसको लेकर मैंने कहा कि ये ऐसी भाषा बोलना किसी पत के लिए नहीं होता है आप इसकी अपेक्छा आप से न काम करने का रिका होता है जी थू पत्वारे ने कहा कि प्रशास्मि harvest का द्रश्टी कॉंगरेस की सत्ताव संग्रण के 20 सविन वह स्थापित करने के लिए बनाई गई संमयती में शामिल कुए जाने पर जीतू-पत्वारी ने कहा कि संगठन अच्छा कार करे इसका यही उद्देश है कार करताओं के कारण सरकार बनी है इसके लिए सत्ता और संगठन में बेहतर समन्दवे होना जरूरी है जिसके कारण समीती बनाई गई है हर पार्टी का अपना काम करने का एक तरीका होता है मेरे साथ मुखबंती कमलनाथ, पूर मुखबंती दिविजे सिंग, कौंगरेश महासचिफ जोतरा सिंदिया, परदेश प्रभारी दीपक बावरिया और मीनाक्षी नटरा जिन भी समीती में सामिल है राजगर में करेक्टर के मार्क पीट को लिका जीतू पटवार ने कहा कि बीजेपी कारकरताओं के तोरह महिला अधिकारियों के साथ जैसा व्यवार किया गया वो निंदनी है परशासनिक दुष्टी से दिखा जाए तो जो हुआ वो गलत है महिला अधिकारियों के बाल खीचे गए वो पूरी तरह से गलत है बीजेपी कारकरताओं ने अधिकारियों के साथ बदस्तलूकी की है राजगर की जहां तक गटना का सवाल है एक महिला अफिसर के साथ बद्तमीजी करना बाल खिचना और नेचरल है कि कुछ भी परिस्तिती बने अधिकारियों को उस परिस्तिती में और खासकर महला अधिकारी को जिस परिस्तिती में एक तरह से जो विहवार हुआ वो निंदनी है और राजगर की जो भी घटना हुई मैं मानता हूँ कि प्रिशासनिक दरश्टी से विसा नहीं होना चाहिए पर एक महला अधिकारी के साथ इस तरह का सलूक भी कारी करता हूँ भारती जिनता पर्टी के कारी करता हूँ और खासकर जो पूर विधायक थे उन्होंने किया ये भी ठीक नी है आचारे प्रसना सागर जी महराज ने नागरिकता संशुधन कानून को लेकर कहा कि पी एमोदी और अमिश्याह ने वो काम किया है जो 15 सालों से कोई नहीं कर पाया आचार प्रसन सागर जी महराज गौलियर में जन्मंगल महुस्थफ कारिकरम में प्रवचन देने के लिए आये हुए थे अहिंसा संसकार पदियात्रा के प्रणेता आचार प्रसन सागर जी महराज इंदनों गौलियर प्रवास पर हैं उन्होंने लोगों से कहा कि तुम धर्म की चिंता करो तुम्हारी चिंता चिंता मनी हो जाएगी CAA और GST पर चर्चा करते हुए प्रसंद सागर महराज ने कहा कि प्रदान मंतरी नेरेन मुदी और ग्रह मंतरी अमिशा ने इन दोनों चीजों को लागू करके दिखा दिया है जो 50 सालों में कोई नहीं कर पाया गौर्ट अलवे की आशा प्रसंद सागर जी महराज गौर्जर में जनमंगल महुरसफ कारकरम के तहत आयू हैं इसके साथ ही वे जनमंगल महुरसफ की विशार धारा को आम जनता के बीच परतिपादित कर रहे हैं के अंजाम पीछे बहुत अच्छे हैं कुछ चीजें प्रारभ में बहुत अच्छी लगती पर उनकी अंजाम गलत निकलते हैं तो मैं सोचता हूं कि जिनको समझ में नहीं आया वो इस चीज का नागविक्ता का बिरोद कर रहे हैं लेकर सब यही है कि आने वाले तीन-पांस साल बात इस सारी बाते अम्रत जैसी लगेंगी कि उन्होंने जो देश के लिए किया हैं पचास साल में आज तक कोई भी नहीं कर पाया जो मोदी जी अमिजी ने किया है समय ब्रेक का है ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे आप देखते रहे हैं दखालने तक संगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीढ़ों से नकसलवादियों के गड़ता जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक प्रेक के बाद आपका स्वागत है पथरिया विधायक रामबाई अक्सर अपने विवादित बयानों से सुर्खियां बटोड़ती हैं लेकिन इस बार रामबाई मेले में बच्चों संग मस्ती करने को लेकर रामबाई बच्चों के अफ्तार में नजर आएं जिसका वीडियो जमकर वाइरल हो रहा है अपने विवादित बयानों से सुर्खियों में रहने वाली पथरिया से बी उनका मन है कि वे भी बच्चा बन जाएं और सभी बच्चो संग जूला जूलें दिन भर मेले में मस्ती करें मेले में बच्चो के संग मस्ती करते हुए रामबाई राजणीती नहीं भूलीं उन्होंने कहा कि मैंने शंकर भगवान का अभिशेक किया और भगवान से प्रात्ना की कि कमलनाथ हमेशा मुख्यमंत्री बने रहें और वो उनके साथ रहें माफियाओं पर हो रही कारवाई को लेकर सीम कमलनाथ और चीफ सेकेटरी ने कमिशनरों को संदेश भेजा है जिसमें उन्होंने निर्देश दिया है कि माफियाओं के चक्कर में कोई भी आम इंसान और वेपारी परिशान ना हो सरकार के अफसरों ने माफिया के नाम पर आम लोगों को परिशान करना शुरू कर दिया है इस सरकार के खिलाफ आम लोगों में आकरोश बढ़ गया है यह मामला सरकार तक पहुचा तो सीम कमलनाथ और चीफ सेकेटरी ने संबाग के कमिशनरों को पत्र लिखा है सब ही कमीशनरों के तहट जो कमेटी बनेगी उसमें ये निर्देश दिये जाएंगे जन्संपर्कमंत्री पीसी शर्मा ने कहा कि अब तक एक लाख तक के रिन माफी हो चुकी है बाकी एक लाख के लिए 30 जनवरी के बाद अभियान शुरू होगा माफिया के खिलावी एक्शन हो रहा है या आम आदमी परिशान हो रहा है यह सदेश आदानी उक्वर्दी कावलागी ने देश आदरा से वहीं से विज़ा है और इसीद पर पर जो अधिकारी तमचारी नीचे जो इसीश पध्यान रखेंगे और जो एक्शन प्लांट बने उस पर यह सब चीए अच्छे से देख ली जा है राइगड में सरिया पुलिस ने बड़ी कारभाई को अंजान देते हुए एक बलेरो गाड़ी से साथ पोरी अमोनियम नाइट्रेट साथ डेटोनेटर एक बंडल सेफटी वायर बरामत किया है नकसरी इलाके में इतनी बड़ी मात्रा में विस्पो टक पाई जाने से मामला बेहत संगीन हो गया है पुलिस ने आरोपियों को गिरफतार कर पूश्टा शुरू कर दी है शत्रिशगर में सरिया पुलिस ने बड़ी कारभाई करते हुए औरिशा से लगे ग्राम कंचनपुर में घेरा बंदी कर एक विस्पो टक से बरी बलेरो बरामत किया है औरिशा से आरी बलेरो में साथ बोरी अमूनियम नाइटरेट सास्तो डेटोनेटर एक बंडर सेफटी वायर ले जाए जा रहा था पुलिस इन लोगों से पूछ आच कर रही है बताए जा रहा है कि इतनी संख्या में डेटोनेटर और अमूनियम नाइटरेट बिना किसी वैद काग्जात के परिवन किया जा रहा था जहां से ये विस्पोटक बरामत किया गया है वो नकसली लाका है इस लिहास से मामला बेहर संगीन हो जाता है आरुपी और इसा के रहने वाले बताए जा रहे हैं बिलाई के तालपूरी रुआवांध में एक ट्रिपल मडर का संसनी खेश मामला सामया है यह मकान नमबर 20N में एक महिला और पुरुष की जली ही लाश मिली है कमरे में ही एक करीब डेड़ महा की बच्ची का शब भी मिला है तीन लाशें मिलने से रुआ पांधा इलाखा चौक गया जिस मंजू नम की महिला की लाश मिली है वह इसी घर में रहती थी गिर्ड मा की बच्ची भी उसी की है लेकिन पुरुष की लाश की पैचान नहीं हो पाई है वह मंजू का पती नहीं है पुलिस के मताबिक मंजू की मा को किसी ने मंजू के ही मूबायल से फोन कर कहा कि तुम्हारी बेटी और दामाद दोनों चल रहे हैं आकर देख लो इस फोन के बाद मंजू की मा वहाँ पहुंची तो कमरे में तीन शव मिले ये बात भी सामने आ रहे है कि मंजू की ये दूसरी शादी है गटना के बाद से उसका पती रवी गाया वे पुलिस इस मामले की जांच में जुट गई है इस बात की आशेंका भी जताई जा रही है कि जिस वेक्ति की लाश मिली है वह मंजू का प्रेमी हो सकता है मंजू का पहला पती भी बिलाई में ही रहता है पुलिस इस मामले में संदिक्दों से पूछ ताच कर रही है ये बात बदमाशों को पुलिस ने धर्द अबोचा है, पुलिस ने इनके पास से देसी कटा, जिंदा कार्तूस और चोरी के लिए उपयोग होने वाले और जब्स किये हैं ये बदमाश आदतन अपराद ही बताए जा रहे हैं और इन पर पहले से ही चोरी और लूट जैसे गंभीर अपराद दर्ज हैं सिंग रॉली की बेड़न में कुटवाली पुलिस टीम ने एक पेशेवर बदमाशों के गिरों को गरफतार किया है ये सबी अपरादी सराफा वेफ़ारियों से लूट की जोजना बना रहे थे टी आई अरॉन पांडे ने मुक्बिर की सूचना पर मौके से पांच बदमाशों को गेरा बंदी करते हुए ग्रफतार कर लिया पुलिस ने उनके कबजे से देशी कट्टा जिंदा कारतूस और चोरी के उप्योग में लाए जाने वाले औजार छेनी हतोरी रेती सहित एक इंडिको कार भी जब्त की आरॉपियों के विरुद्ध आम्स एक्स के तहत मामला दर्ज कर कारवाई की गई जिसके बाद आरॉपियों को कोटवाली पुलिस ने नियाले में पेश किया CSP अनिल सोनकर का कहना है कि ये सभी शात्र अपरादी हैं इनके खिलाफ लूट चोरी जैसे गंबीर अपराद दर्ज हैं बीती रात थाना प्रवारी कोटवाली वेढ़न श्री अरोन पांडे जी कि वो सुचना मिली थी कि माच बदमास हतियार बन अधकेदी जालने की यूजना बना रहे हैं इस सुचना पर तीन पार्टी बनाकर रात में ही उनको गेरावन भी करके दविस की गई कि माच जो है हतियारों से लेस होकर के यूजना मनाते पकड़े गए उनको घॵ्तार किया गया हैकर थे तैजर रफ्तार से आ रहे हैं ट्रक ने बै बाइक सवार को लोगों ने अस्पताल में भरती कर आया जहां डॉक्टर ने उसे अस्पताल में भरती कर आया जहां उसे डॉक्टर ने भरती कर दिया जो की बाला की स्कूल चाग घाट में शिक्षक के रूप में पदस्थ है सूचना के बाद मौके पर पहुची पुलिस ने ट्रक सहे चैलक को अपने हिरासत में ले लिया है बताय जा रहा है कि तेरी रफ्तार अन्यंत्रे ट्रक सड़क किनारे लगे गोमती और फेलों को भी न शुरू कर दी है नकसल प्रभावित इलाके जगतलपुर के मूर्ती लाइन बंगाली पारा में एक मकान से जिन्दा कार्थूस और मैगजीन मिलने से इलाके में हड़कम बच गया आसपास के लोगों ने इसकी सूचना बोधगाट पुलिस को दी थाना प्रभारी ने बताय साथ ही आसपास लगे CCTV फोटेज खंगाल रही है बस तरनकसल प्रभावित छेत्र होने की वज़ा से पुलिस सभी पहलूं से मामले की जाँच कर रही है अभी एक गंड़ा पहले सुचना मिली थी कि एक लावारिस मकान है यहांपर मुर्ती लाइन में बंगाली पारा में वहाँ पर एक बैग में एक मैगजिन मिला है जिसमें जिन्दा करतुस है जिसकी तस्दिक कर रहे हैं हम लोग CCTV फोटेज देख रहे हैं और जाँच गरफतार कर लिया है इन लुटेरों ने चाकू की नोग पर बैक समेट 80,000 रुपे का दस्तवेज लूट लिये थे तीनों आरोपी लुटेरे उधारी चुकाने और अपने शौक पूरा करने के लिए इस तरह की वारदात को अंजाम देते थे इस बार भी लूटी गई राशी मेंसे कुछ राशी इन लुटेरों ने खुद के उपर खरश कर ली आरोपी दुरवेश का कहना है कि उसकी मां से उस एजेंट समूलोन की किष्ट मांगने घर आकर बार बार परशान कर रहा था इसी बात को लेकर उसने अपने दो आने साथियों के साथ लूट की वारदात को अंजाम देने की जोजना बनाई और उससे लूट लिया टी आई विकरम रेजक ने बताया कि दश जनवरी को आई डी एकसी बैंक के एजेंट महिंद परसवार दो पर एक बज़े समूलोन की किष्टों का कलेक्शन कर बी टी आई रोट से बाला गांच तरफ आ रहा था अब दोस जनवरी को दोपर एक बज़े किष्टों के इसमें पर पर प्रता है वसन्यवाद में वहाँ एक समूलोन एजेंट हैं महन पारस कर लोट सी बैंके हैं यह अतना लोन कलेक्शन करके आ रहे थे तो रास्ते में दो अग्याज बनवाशन के दोरा इनको जूटा जया पर प्रता है उनसे अच्छी हो जा अच्छो रुपे शीने गया थी बैग में रखे थे तो उसके बाद परार हो गए थे रिपोड पर अप्रादर्श किया था उनसे बानवेगा और उसके लगातार अध्याज जो अरूपी थे उनकी कलाश की जा रही थी मुग्विर की सू प्रदान मंतरी के पर इक्षा पर चर्चा कारेकरम को लेका शिक्षा बिवाग ने प्रोजेक्टर के माध्याज बाद प्रजेक्टर के बाता है अध्यम से विध्यार्तियों को प्रधान मंतरी का संबोधन लाइव दिखाया पर इक्षा पर चर्चा कारेकरम से विध्यार्तियों को प्रेणा मिली इस कारेकरम का मकसद यह सुनिश्चित करना था कि छात्र तनाव मुक्त होकर आगामी बोड और प्रवेश परिक्षा दे प्रधान मंतरी की परिक्षा पे चर्प्षा का रिकम को लेकर जिला श्यक्ष्या विभाग ने राईजन गाओं के विवेन सकूलों में व्यव्यापक तीजा रही है कि परजक्तर के माध्यम से विद्यारतियों को प्रधान मंतरी के संबुधन का लाइव प्रसारन दिखा गया है अच्छा बता रहे है कि विकास कैसे होगा यह सब और इतने भी पहाई कि छेत्रे में है उसे प्रदान मंत्री जीने यह प्रेड नहीं कि बात बोले उन्होंने कि लाइफ में ना किवल परिच्छा का अंक ही हमारा वो नहीं होता तारगेट उसे वह एक पड़ाव हमारे जिंद्गी का उसे में हमको सीख मिलते हैं जिनकी जीने का अधार मिलता है उससे कि अपने जिनकी में कैसे वे तकलीपों को दूर करें यहीं को साजा किया कारेकरम के दोरान प्रदानमंत्री ने शिक्षकों और अभी वहवकों को भी संबोदित किया चात्रों को परिच्छा के दोरान अस्तनाव मुक्त रखना इस कारेकरम का मुख्युद्देश था प्रदानमंत्री जी बच्छों से देश के युगाउं से बात कर इस बुलिचन में फिल हाल इतना ही आप देखते रहें दखल न्यूस दखल आद के हाथ में ऑस्वड लहर्यों से सांस्कृत एक ताने बाने था जंबल के पिढ़ों से नकसलमादियों के गर ठाइख जोपड़ी से मेलों तक, ठेलों से मेलों तक, पकदंडियों से सडकों तक, गाउं से शेहरों तक, व्यापार से उद्योगों तक, राज़्टीती से उटमीती तक, दखन नीउज, आपके हद तक आप देख रहे हैं दखन नीउज